दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपके प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews पे। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों कौन बनेगा देश का प्रधानमंत्री, लोकसभा चुनाव से 10 प्रमुख बातें जो आपको जाननी बहुत ही जरूरी है। जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों दुनिया के सबसे बड़े लोकतांत्रिक देश भारत में आज तय होगा कि कौन 5 वर्ष के लिए भारत की बागडोर संभालेगा। वोटों की गिनती 8 बजे से शुरू हो चुकी है। इस चुनाव प्रचार में अब तक का सबसे ज्यादा ध्रुवीकरण वाला रहा है। साल 2014 में लोकसभा चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी की अगुवाई में बीजेपी को बहुमत मिला था। 30 साल बाद यह एक पहला मौका था जब किसी भी राजनीतिक दल को पूर्ण बहुमत मिला हो। narendra modi की अगुवाई में बीजेपी फिर चुनाव मैदान में है, लेकिन इस बार चुनौतियां बदल गई हैं। कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी की अगुवाई में 21 पार्टियां एक साथ है। वहीं उत्तर प्रदेश में सपा और बसपा मिलकर के चुनाव लड़ रही हैं। एग्जिट पोल के मुताबिक बीजेपी को अगुवाई में एनडीए एक बार फिर से सरकार बनाने में कामयाब हो जाएगा, लेकिन विपक्षी का दावा है कि एग्जिट पोल हमेशा गलत साबित हो रहे हैं। आपको बता दें कि 543 सीटों में से 542 सीटों पर मतदान हो चुके थे। जी हां दोस्तों, आपको बताते हैं कि कौन सी वो 10 प्रमुख बातें हैं जो आपको जाननी बहुत ही जरूरी है। बीते 5 वर्ष में प्रधानमंत्री narendra modi को इस बात का श्रेय दिया जाता है कि उन्होंने बहुत सख्त तरीके से प्रशासन की बागडोर संभाली है। इसके साथ ही मजबूत विदेश नीति और स्वच्छ भारत अभियान, मेक इन इंडिया जैसे आयोजनाओं का भी उन्होंने चलाया है। लेकिन विपक्ष की ओर से उस पर ढहती अर्थव्यवस्था, बेरोजगारी, किसानों की हालात और दक्षिणपंथी संगठनों की ओर से जारी किए गए हमलों के मुद्दे बनाए गए थे। लेकिन एग्जिट पोल के नतीजे से खुश बीजेपी के अगली सरकार में ब्लूप्रिंट का काम शुरू कर दिया है, जिसमें राष्ट्रवाद, राष्ट्रीय सुरक्षा और विकास मुख्य है। जी हां दोस्तों, अगली दूसरी खबर है कि इस बार चुनाव प्रचार की काफी कटुतापूर्ण रहा है, जिसमें से धर्म, जाति, समुदाय के आधार पर ध्रुवीकरण भी देखा गया है। हालांकि बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद काफी हद तक राष्ट्रवाद के मुद्दे भी इन सप्ताह के लिए ढले हुए थे। जी हां दोस्तों, अगली तीसरी बड़ी खबर है कि बीजेपी ने अपने चुनाव प्रचार में विकास के साथ राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा भी बनाया था। तो कांग्रेस ने रोजी रोटी, किसानों के मुद्दे, नौकरी और आर्थिक नीति के आसपास अपना प्रचार प्रचार किया था। इसके लिए साथ ही राफेल सौदे के घोटाले का भी आरोप लगाया था। जी हां दोस्तों, चौथी बड़ी खबर है कि इस चुनाव प्रचार के दौरान नेताओं के खिलाफ आयोग के शिकायत भी खूब की हुई है, जिसमें से प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह शामिल हैं। इस यह मामला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। हालांकि इसके बाद चुनाव आयोग ने प्रधानमंत्री मोदी को क्लीन चिट दे दी थी। जी हां दोस्तों, पांचवी बड़ी खबर है कि प्रधानमंत्री मोदी को चुनाव आयोग की ओर से दी गई क्लीन चिट पर सहमति के मतभेद भी सामने आए हैं। चुनाव आयुक्त अशोक लवासा ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी को क्लीन चिट दी जाए पर वह सहमत नहीं थे और बाद में उन्होंने आयोग की बैठक में भी जाने से इनकार कर दिया। जी हां दोस्तों, पांचवी बड़ी खबर है, दिसंबर में राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में सरकार बनाने वाली कांग्रेस ज्यादातर राज्यों के अकेले ही चुनाव लड़ रही है। कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी का कहना था कि वह फ्रंट फुट पर आकर के खेलना चाहते हैं। इसके साथ ही उन्होंने अपनी बहन priyanka गांधी वाड्रा को कांग्रेस का महासचिव बनाकर के उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल की जिम्मेदारी दे दी थी। पूर्वांचल मुख्य रूप से प्रधानमंत्री मोदी और सीएम योगी का गढ़ रहा है। जी हां दोस्तों, सातवीं बड़ी खबर है, चुनाव से पहले ही बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने बिहार के जेडीयू और महाराष्ट्र के शिवसेना के साथ गठबंधन करने में कामयाबी पाई है। वहीं कांग्रेस ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल के साथ समझौता नहीं कर पाई है। जी हां दोस्तों, आठवीं बड़ी खबर है, उत्तर प्रदेश में भी कांग्रेस को सपा और बसपा ने अपने गठबंधन में शामिल नहीं किया। मायावती ने खुद ही पीएम बनने की इच्छा जता दी है। जी हां दोस्तों, नौवीं बड़ी खबर है, दूसरी ओर बंगाल के सीएम ममता बनर्जी ने खुद को पीएम पद के प्रत्याशी के लिए घोषित कर दिया है। वहीं पश्चिम बंगाल में बीजेपी 43 सीटों में से 23 सीटें जीतने का दावा की है। वहीं उड़ीसा में बीजेपी ने अच्छा प्रदर्शन का दावा भी किया है। जी हां दोस्तों, दसवीं बड़ी खबर है, विपक्ष ने मांगी थी वीवीपैट का मिलान किया था। सुप्रीम कोर्ट ने हर विधानसभा में 5 बूथों पर पर्चियों के मिलान का आदेश दिया है। वहीं विपक्ष ईवीएम के संदिग्ध आवाजाही पर संदेह जाहिर किया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, क्या 2014 वाला प्रदर्शन दोबारा पाएगी बीजेपी या एसपी बीएसपी गठबंधन मारेगा बाजी? जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव की मतगणना अब चालू हो चुकी है। सबसे ज्यादा 80 लोकसभा सीटों वाले उत्तर प्रदेश की समूचे राजनीति को प्रभावित कर सकता है। इस लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व वाली एनडीए, कांग्रेस और समाजवादी पार्टी और बहुजन समाजवादी गठबंधन का त्रिकोणीय मुकाबला है। उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों के लिए तिरसठ सामान्य वर्ग की ओर और 17 आरक्षित वर्गों के लिए है। 2014 में लोकसभा चुनाव के भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज्यादा इकहत्तर सीटें मिली। वहीं दूसरी तरफ सपा बसपा अपना खोया हुआ जनादेश दोबारा से हासिल करने की कोशिश में लगा हुआ है। यूपी में लंबे समय से हाशिए पर पड़ी कांग्रेस फिर से वर्चस्व हासिल करने की कोशिश कर रही है। प्रधानमंत्री narendra modi की सीट वाराणसी, कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी की अमेठी और यूपीए चेयरपर्सन सोनिया गांधी रायबरेली से चुनाव लड़ रही हैं। आपको बता दें कि केवल वैध पास धारक ही मतदान केंद्र में प्रवेश कर सकेंगे। सूत्रों ने बताया है कि लगभग दर्जन भर संदेहशील जिलों में अतिरिक्त एहतियाती बरती जा रही है और ये निषेधाज्ञा लागू भी किया गया है। मतदान केंद्रों पर 3 स्तरीय सुरक्षा व्यवस्था की गई है। राज्य के मुख्य निर्वाचन अधिकारी एम वेंकटेश्वर लू ने बताया कि इस बार के परिणामों में विलंब हो सकता है क्योंकि हर विधानसभा क्षेत्र में 5 बूथों पर वीवीपैट पर्चियों का पुनर्मिलान किया जाएगा। मतदान सुचारू रूप से संचालित करने और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए लिहाजा से अर्धसैनिक बलों का बीस हजार कर्मी, पीएससी दस हजार कर्मी और लगभग 2 लाख से अधिक जिला पुलिसकर्मी तैनात किए गए हैं। उत्तर प्रदेश में 80 लोकसभा सीटों के लिए 7 चरण में वोटिंग हुआ था। कुछ जगहों में ईवीएम की गड़बड़ी की शिकायत के अलावा राज्य में मतदान आमतौर पर शांतिपूर्वक संपन्न हुआ था। वोटों की गिनती शुरू हो चुकी है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर क्या होती है पोस्टल बैलेट पेपर, क्यों होती है सबसे पहले इसकी गिनती? जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के नतीजे की उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है और काउंटिंग भी जारी है। सरकार किसकी बनेगी, सबसे पहले पोस्टल बैलेट की गिनती शुरू होती है, इसके बाद ईवीएम में दर्ज वोटों की गिनती होती है। आपको बता देते हैं कि सबसे पहले आखिर पोस्टल बैलेट की गिनती शुरू क्यों होती है, इसे लेकर के चुनाव आयोग की नियमावली है।
आसान भाषा में कहा जा सकता है कि पोस्टल बैलेट की संख्या कम होती है। ये पेपर अपने मत पत्र होते हैं जो गिना जा सकता है, जो भी आसान होता है। वहीं इसमें किसी तरीके के मिलान की कोई गुंजाइश नहीं होती है। पोस्टल बैलेट पेपर की तरह ही होता है। इसके जरिए मतदाता अपने मत का इस्तेमाल करता है, पर यह किसी को नहीं मिलते हैं। पोस्टल बैलेट के जरिए vote देने की सुविधा चुनाव की ड्यूटी कराने वाले और सेना के जवानों को मिलती है। इसके अलावा ऐसा कोई सुविधा नहीं दी जाती है जो कि प्रिवेंटिंग डिटेक्ट के रहने वाले लोगों को लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। पोस्टल बैलेट से वोटिंग करने वालों की संख्या चुनाव आयोग पहले ही निर्धारित कर लेता है। इसके बाद ऐसे मतदाताओं को मेल के जरिए इसे भेजा जाता है, जिसके जरिए पोस्टल बैलेट पेपर को स्कैन किया जाता है और इस स्कैन कॉपी को अटैच करके भेज दिया जाता है। ऐसे कर्मचारी और सैन्य अधिकारी जिसके लिए किसी भी तरीके के इलेक्ट्रॉनिक सुविधा नहीं है, उसके पास डाक के जरिए मतपत्र भेजा जाता है। अगर किसी कारणवश मतदाता इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं या प्राप्त नहीं होते हैं तो वह भेजने वाले पते पर लौटा आ जाता है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप सेना या सरकार के लिए काम करते हैं या चुनाव में ड्यूटी के लिए अपने राज्य से बाहर तैनात हैं या आपको प्रिवेंटिव डिटेक्ट के लिए रखा गया है, तो चुनाव अधिकारी या चुनाव आयोग पहले ही चुनाव क्षेत्र में मतदान करने वाले की संख्या को निर्धारित कर लेता है। इसके बाद खाली डाक मतपत्र को इलेक्ट्रॉनिक तरीके से vote तक पहुंचा दिया जाता है। इसे electronically transmitted postal ballot system यानी ETPBS कहा जाता है। अगर वोटर ऐसी जगह है जहां इलेक्ट्रॉनिक तरीके का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है तो वहां डाक सेवा से मतपत्र भेज दिया जाता है। अगर किसी कारणवश वोटर इसका उपयोग नहीं कर पाता है तो मतपत्र लौट आता है। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, काउंटिंग हॉल में बस तीन लोग ऑन कर सकेंगे मोबाइल फोन। जी हाँ दोस्तों, वोटों की गिनती चालू हो चुकी है। काउंटिंग हॉल के भीतर वोटों की गिनती के दौरान आयोग की सूचिता का कोई सवाल न उठाए, इसका पूरा ध्यान रखा जा रहा है। चुनाव आयोग के प्रमुख सचिव सुमित मुखर्जी ने बताया है कि चुनाव आयोग के निर्देश के मुताबिक जारी किया गया आदेश, इसके मुताबिक काउंटिंग हॉल के भीतर सिर्फ तीन लोग अपना मोबाइल फोन ऑन कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि मुखर्जी ने अपने पत्र में लिखा है कि यह पत्र आयोग के निर्देश पर ध्यान दिलाने के लिए लिखा जा रहा है। उन्होंने पत्र में बताया है कि electronic transferable ballot paper system से वोटों की गिनती के लिए वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी की जरूरत पड़ती है। यह ओटीपी सिर्फ मोबाइल फोन पर आता है। ऐसे में आयोग को आरओए और एआरओ और काउंटिंग सुपरवाइजर को मोबाइल रखने की अनुमति दी गई। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि ETPBS का खास तौर पर इस्तेमाल पोस्टल vote की गणना में किया जाता है। निर्देश के अनुसार काउंटिंग के दिन यही तीन ऑफिसर अपने वही मोबाइल फोन का अपने पास रख सकेंगे। जी हां दोस्तों, जो वह ETP से लिंक होगा। इसके बाद ETBP का लॉगिन करने के वक्त फोन ऑन करना होगा। फिर जैसे ही OTP मिल जाएगा फोन को बंद कर देना होगा। लॉगिन होने के बाद फोन को बंद करने के बाद काउंटिंग हॉल के बाहर वहां के सीनियर मोस्ट ऑफिसर को जमा करा देंगे।
ये फोन काउंटिंग खत्म होने तक स्विच ऑफ रहेगी। किसी कारण से लॉग इन बंद हो जाता है तो कुछ सेकंड के लिए आपको वो मिला दिया जाएगा। ये तीनों के लिए जो मोबाइल फोन रखेंगे उनके सबसे एक खास साइन इन करना होता है। इसमें मोबाइल इस्तेमाल को लेकर के डोस और डो नॉट लिखे होते हैं। सभी संबंधित सीईओ, चीफ इलेक्शन ऑफिसर को कहा जाता है कि वे जानकारी दें कि लोकसभा चुनाव के सीटों की सभी सेंटर से कितनी मोबाइल फोन इस्तेमाल होंगे और कितने नंबर उनके क्या हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है ट्रंप के खिलाफ महाभियोग लाए जाने पर डेमोक्रेटिक सांसदों की मांग। जी हां दोस्तों, अमेरिका के विपक्षी डेमोक्रेटिक पार्टी के सांसदों ने राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ महाभियोग लाने की मांग की है। आपको बता दें कि बीबीसी रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप कार्यालय के पूर्व अधिवक्ता को समन जारी किए जाने के बावजूद उनके कांग्रेस के समक्ष उपस्थित न होने के बावजूद डेमोक्रेटिक सांसदों ने यह निर्णय लिया है। इसी बीच संसद के अध्यक्ष नैन्सी पेलोसी ने महाभियोग की मांग के मुद्दे पर चर्चा करने के लिए आज बैठक बुलाई है। ट्रंप प्रशासन का कहना है कि रूस की मिलीभगत और इंसाफ के बाधा के आरोप को लेकर के विशेष वकील रॉबर्ट मुलेर ट्रंप को क्लीन चिट मिल गई है और अब इससे संबंधित प्रश्न खड़े होने का कोई मतलब ही नहीं होता है। ट्रंप ने ट्वीट करके कहा है कि रॉबर्ट मुलेर की टीम की रिपोर्ट के अध्ययन और डेमोक्रेटिक सांसदों के आरोप की कोई जांच कर सकता है।